करोन अच्छा लग रहा है दोस्तो आजकल इंडिया में बहुत अच्छी अच्छी बेप सरीज लांच हो चुकी हैं जिन्हें देखने के बाद मूबी देखने का मन नहीं करता लेकिन कुछ बेप सरीज ऐसी हैं जिसे हम फिरी में देख पाते हैं और कुछ नहीं आज हम आपको उन बेप सरीज के बारे में बताएंगे जिन्हें मार्च 2 के 21 में रिलेज किया गया है दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना ताकि ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लाते रहें तो बीना देर किये चलिये शुरू करते हैं ये वीडियो सालों से तो मैं ही करती आ रही हूँ हम परमपरा है ये आश्रम की परमपरा वो जो मैं दे करूँ अधिकार वो जो मैं बताऊ जानती दो है बाबाजी के शौक और रोज नहीं लड़कियां चाहिए होती है स्वाइट का सकती हैं मैं आपको वो भी खुली आँखों से नंबर वन पर है चकरबियू सीजन वन बैफ स्रीज की स्टोरी उन्हें बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग लगने वाली है जो की सीरियल किलीन और कराइम एक्टिविटी वाला वैफ स्रीज देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं वैफ स्रीज की स्टोरी शुरू होती है एक सीरियल किलर से लेकिन ए सीरियल किलर कुछ अजीब ही है क्यूंकि ए लोगों को मारने के बाद उनके बॉड़ी पर्स को कलेट करता है आखिर कार वो सीरियल किलर लोगों को मारने के बाद उनके बॉड़ी पर्स को क्यों कलेट करता है इसी मिश्टरी को सॉल करने की कोसिस की जाएगी इस कंप्लिट बैप स्रीज में बैप स्रीज रिलीज की गई है नमबर टू पर है प्रोजेक्ट 9191 बैप सरीज की स्टोरी उन्हें बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग लगने वाली है जो कि स्पाई थीलर बैप सरीज देखना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं बैप सरीज की स्टोरी में कुछ की रिमिनल एक मिसन को कामियाब बनाना चाहते हैं और दूसरी तरफ हमारी इंडियन एजेंट उस मिसन को किसी भी तरह से रोकना चाहते हैं और असल में प्रोजेक्ट 9191 का क्या मोटिवेशन है ये तो आपको बैप सरीज देखने के बाद ही पता चलने वाला है बैप सरीज की स्टोरी बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग बनाई गई है इससे रिलिज की गई है सोनी लिव पर नमबर तीन पर है हे परभू सीजन टू दोस्तो हे परभू सीजन वन की अगर हम बात करें तो हे परभू का सीजन वन बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग लगी थी और लोग इस बेफसरिज की कॉमेडी एक्टिविटी को भी पसंद कर रहे थे लेकिन इस बार फिर से परभू एक नए प्रॉबलम को लेके आपके सामने आ रहे है और लाश्ट अग परभू अपने इस डिपकल प्रॉबलम को किस तरह से स्टॉल करते है यही दिखाने की कोशिज की जाएगी इस कंपलेट बेफसरिज में अगर आप इस बेफसरिज को देखना चाहते हैं तो फिरी मैं MS प्लेयर पर देख सकते हैं मेरे माबाप को लगता है मैं निकम्मा हूँ बाकी सबको भी लगता है कि मैं बच्चा हूँ हाथ हो दिरो नहीं करता लेगा और कुछ अक्शन भी लेगा मैं अपने काम में बहुत सही हूँ तुम्हें सीओ बनाने की कब बात की दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई तो इससे लाइक करें और चैनल पन्नाए हैं तो इससे सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में आई बेप स्रीज के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई करें तो इससे साथ